Welcome back guys, Screaming Frog का हम लोग का कोर्स चल रहा है और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से आप अपनी Website के ऊपर प्रेजेंट ब्रोकन लिंक्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं with the help of Screaming Frog. But इससे पहले समझ लेते हैं कि आखिर ब्रोकन लिंक्स का मतलब क्या होता है। देखिए, मान के चलते हैं ये आपकी Website है which is A dot com और इस Website के ऊपर आपने एक पेज बनाया है A dot com slash A और दूसरी भी एक कोई Website है, मान के चलते हैं B dot com slash B करके इस Website के ऊपर एक पेज है। अब आपने इस पेज के ऊपर अपना कंटेंट लिखा और साथ ही साथ इस वाले पेज का जो लिंक है ना वो आपने अपने इस पेज पे लगा दिया, मान के चलते हैं यहां पर लगा दिया। अब कोई भी यूजर और कोई भी क्रॉलर अगर आता है तो वो इस लिंक की वजह से वो इस पेज के कंटेंट को एक्सेस कर पाएगा। बट मान के चलते हैं आपने इस चीज को फॉलो नहीं किया या ये Website जो ओनर है उसने ध्यान नहीं दिया और किसी रीजंस की वजह से ये वाला जो पेज है वो 404 पेज हो जाता है, मतलब इस पेज को डिलीट कर दिया जाता है या इस पेज का जो कंटेंट है वो बहुत ही हल्का हो जाता है, थिन कंटेंट हो जाता है, जिसकी वजह से इस पेज को डिलीट कर दिया जाता है। कोई भी रीजन हो सकते थे। मान के चलते हैं कि ये पेज 404 पेज जो है वो हो जाता है। ये भी हो सकता है कि इसका यूआरएल चेंज किया गया हो, रिडायरेक्शन वगैरह ठीक ना किए गए हो, तब भी ये हो सकता है कि ये वाला पेज 404 पेज हो जाए। अब क्योंकि आपको तो पता नहीं चला कि ये वाला पेज 404 हो गया, उस पर्टिकुलर सिनेरियो में इस वाले पेज का जो लिंक है वो आपके इस वाले पेज के ऊपर प्रेजेंट है। अब यहाँ पर क्रॉलर भी आता है, यूजर भी आता है आपके स्पेसिफिक पेज के ऊपर और आने के बाद वो इस लिंक को विजिट करने की कोशिश करता है, बट क्योंकि ये वाला जो लिंक है आपका ये 404 पेज के ऊपर पॉइंट कर रहा है, which is not a good thing. तो हमें इस टाइप के जो लिंक्स हैं उनको आइडेंटिफाई करना है और अगर इन लिंक्स को हम रिमूव कर सके, क्योंकि यहां पर तो पूरा हमारा कंट्रोल है, ये हमारी Website है, तो हमें इन लिंक्स को रिमूव करना है। या फिर अगर इस Website ओनर के साथ मेरे कनेक्ट्स हैं तो मैं बोलूंगा भैया ये क्या हुआ कि ये वाला पेज जो है वो आपका 404 के ऊपर पॉइंट कर रहा है, तो आप इसको या तो रिडायरेक्ट कर लें या फिर हम इसको हटाकर जो नया लिंक है वो लगा दे रहे हैं। जो भी इस कंटेंट से रिलेटेड या इस लिंक से रिलेटेड जो भी रिलेवेंट दूसरा कंटेंट होगा उसको यहां पर लगा दिया जाएगा। तो ये पर्पस होता है, इसलिए बेसिकली आप बहुत ही क्विकली और एक बल्क में जो है वो इस टाइप के ब्रोकन लिंक्स को फिगर आउट करने की कोशिश करते हैं। तो सीधे आ जाएंगे हम लोग Screaming Frog के ऊपर और आपको पता है यहाँ पर मैंने ऑलरेडी एक यूआरएल मेंशन करके स्टार्ट करके जो यहाँ पर क्रॉल है वो कंप्लीट करा लिया। तो जो 500 यूआरएल्स की क्रॉल लिमिट होती है Screaming Frog के फ्री वर्जन में वो हम लोगों ने कर ली है। नाउ आपको क्या करना है, सिंपली आपको जाना है रिस्पॉन्स कोड्स में और रिस्पॉन्स कोड्स में जाने के बाद यहां से आप क्लाइंट एरर 4 क्रॉस क्रॉस इसको सेलेक्ट कर लेंगे और यहां पर आपको ध्यान देना है जो 404 वाला स्टेटस कोड वाले लिंक्स हो, ये आपके बेसिकली ब्रोकन लिंक्स है, ठीक है। तो आपकी Website के ऊपर किसी स्पेसिफिक पेज के ऊपर ये वाला लिंक जो है वो प्रेजेंट है जो कि ब्रोकन है। कैसे चेक कर लेंगे हम लोग, ओपन इन ब्राउजर कर लेते हैं, अभी आपको यहाँ पर पता चल जाएगा ये 404 के ऊपर जा रहा होगा, राइट। बट अगर इसको आपको सॉल्व करना है तो आपको एक और इंफॉर्मेशन चाहिए कि आखिर ये वाला जो आपका लिंक है ये किस स्पेसिफिक पेज के ऊपर प्रेजेंट है, तब जाकर फिर आप उसको ठीक कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको नीचे आना है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पर आपको यूआरएल डिटेल्स दिख रहा होगा, आपको इन लिंक के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि ये जो लिंक का टाइप है ये हाइपर लिंक है और इस पेज के ऊपर ये वाला जो लिंक है वो प्रेजेंट है। फ्रॉम और टू दिख रहा है आपको, एंकर टेक्स्ट क्या है इस लिंक का, फॉलो है, स्टेटस कोड क्या है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको लिंक रिलेटेड यहाँ पर मिल जाएगी। अब यहाँ पर जो मैंने देखा है आपको एक ही ब्रोकन लिंक दिख रहा है, तो आप इसको चाहे तो रिजॉल्व कर सकते हैं। आप इस पेज के ऊपर जाकर ये वाला जो आप अपना एंकर टेक्स्ट है उसको सर्च करके इस लिंक तक पहुंच सकते हैं और उसको फिर सही कर सकते हैं। बट अगर यहाँ पर बहुत सारे इस टाइप के इश्यूज होते हैं उस पर्टिकुलर सिनेरियो में आपको बल्क एक्सपोर्ट करने की जरूरत होती, तो आप क्या करते हैं, आप बल्क एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे और यहां पर आप आ जाएंगे रिस्पॉन्स कोड्स के ऊपर, इंटरनल एंड एक्सटर्नल में आप चले जाएंगे client error four cross cross in links के ऊपर। इसके ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा तो पूरी रिपोर्ट आपको मिल जाएगी। एक बार मैं यहाँ पर सेव करके ओपन कर लेता हूँ इस रिपोर्ट को। अब देखिए यहाँ पर आपको सोर्स भी मिल गया और डेस्टिनेशन भी मिल गया और भी जो उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो भी आपको मिल जाएगी। Now you can give this to developer या फिर आप अपनी SEO टीम के साथ मिलकर इसको रिजॉल्व कर सकते हैं। रिजॉल्व करने का तरीका बिल्कुल सिंपल है, उसको आप रिडायरेक्ट करते हैं, जो 404 पेज ही है उसी को या तो रिडायरेक्ट कर दें आप किसी दूसरे पेज के ऊपर, बट वो तभी हो पाएगा जब उस Website का कंट्रोल आपके पास होगा। तो एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका मैंने क्या बताया कि जो वो लिंक है ना उसी को आप रिप्लेस कर दे। तो दो तरीकों से आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। Thank you guys.